नीयत साफ और मकसद सही हो तो यकीनन किसी ना किसी रूप में ईश्वर आपकी मदद करते हैं, और ईश्वर जब मदद करते हैं तो काम अपने आप बनते निकलते हैं। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और आज का राशिफल यानी कि 27 नवंबर के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज बर्थडे है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई स्पेशल डे है। सबसे पहले हम शुरुआत करने वाले हैं आज के पंचांग से। आज डेट 27 नवंबर 2022 है, यानी कि 27 नवंबर 2022 और दिन रविवार का है। आज के विशेष उपाय में मेडिटेशन के बारे में ही हम कंटिन्यूएशन करने वाले हैं और आज और ज्यादा गहरा उतरेंगे। अगर आप अभी भी मेडिटेशन के बारे में और ज्यादा जानना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर मुझे बताइएगा, क्योंकि ये तो सिर्फ मैं सतह पे आपको बातें बता रहा हूं। जब असली में हकीकत में बातें होगी मेडिटेशन की तो आप मान करके चलिए कि 20-20 मिनट के कम से कम 8 से 9 एपिसोड बनेंगे। अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं उस तरफ मेहनत अपनी शुरू करूं। अब बात करते हैं फिर से पंचांग की। तो संवत 2079 का मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष चल रहा है। चतुर्थी तिथि है दोपहर में चार बज के पच्चीस मिनट तक, जिसके बाद में पंचमी तिथि आरंभ होगी। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहेगा दोपहर के बारह बज के सैंतीस मिनट तक, जिसके बाद में उत्तराषाढ़ा नक्षत्र आरंभ होगा। धनु राशि का चंद्रमा रहेगा शाम के छह बज के तीन मिनट तक। वहीं राहुकाल का समय दोपहर के साढ़े चार बजे से छह बजे तक है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको दो बार मिलेगा। सबसे पहला मुहूर्त मिलेगा सुबह के समय में दस बज के नौ मिनट से एक बज के नौ मिनट तक। दूसरा मुहूर्त जो आपको मिलेगा वो मिलेगा दो बज के चालीस मिनट से चार बज के नौ मिनट तक। यहां पे पूर्व और दक्षिण दिशा में की हुई यात्राएं शुभ साबित होंगी, पर पश्चिम दिशा में साउथ वेस्ट दिशा जिसे कि नैऋत्य दिशा बोलते हैं, ईशान दिशा जिसे कि नॉर्थ ईस्ट दिशा बोलते हैं, इन दिशाओं में अगर आप ट्रैवल करने वाले हैं तो दिशाशूल दोष लग रहा है। दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए, या ये कहूं जो रास्ते में विघ्न आने वाला है उस विघ्न के निवारण के लिए घी खा करके फिर अपनी यात्रा आरंभ करें। आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ योग जो आपको साथ देने वाले हैं वो है आश्रय योग, संखिया पाश योग, गज केसरी योग, दरुधरा योग, सम योग, वैशी योग और काहल योग।
अगर अभी भी आपके पास में समय नहीं है अपने स्वयं के भविष्य को सुधारने का, तो ऐसे में एपिसोड देख के आप आराम से चल सकते हैं। पर अगर अपने भविष्य लेके आप सीरियस हैं, कुछ कर गुजरना चाहते हैं, तो ऐसे में एक चीज का ध्यान रखना है कि भाग्य जो है वो कर्म के साथ चलता है। कर्म पहले दरवाजा खोलता है, कर्म अंदर जाता है, उसके पीछे भाग्य अंदर आता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। राजयोग जो है दशा आने पे फल देगा, पर उस फल की प्राप्ति के लिए पहले मेहनत करनी होगी। मेहनत जब तक पूरी नहीं तब तक राजयोग की दशा भी आपको राजा बनाने में सफल नहीं। आप अगर अपनी कुंडली से मार्गदर्शन चाहते हैं, ये चाहते हैं कि आपकी स्वयं की कुंडली जो है उसको देख करके आपके भविष्य के बारे में बात करें, आपके भूतकाल के बारे में बात करें, आपके भविष्य काल और आपके वर्तमान के बारे में बात करें, तो ऐसे में इन नंबर्स पे संपर्क करना जरूरी है। सुबह 9 से लेके शाम को 7 बजे तक जब भी आप कॉल करना चाहते हैं आप कीजिए, आपको हमेशा मेरी टीम तैयार मिलेगी। पर मान लीजिए कि आप कहीं बाहर रहते हैं, भारत के बाहर रहते हैं, तो ऐसे में व्हाट्सएप नंबर जो है, व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज कीजिए। सेम दिन रात को ना मैसेज आए, अगले दिन सुबह तो आपको वापस रिस्पॉन्स आएगा ही। ऐसे में चिंता कभी नहीं है, रिस्पॉन्स को लेके चिंता कभी नहीं है। बात इतनी सी है, चिंता अपने कर्म को लेकर के है, अपनी मेहनत को लेकर के है। उस मेहनत को लेके है कि इस नंबर को डायल करना पड़ेगा, सच सुनने के लिए सच का सामना करना पड़ेगा। इस चीज से आपको अपने आप को तैयार रखना है। अब बात करते हैं लाख रुपए की। अगर भविष्य को लेके चिंता बहुत आप करते हो कि क्या होगा, कैसे होगा, कुछ नहीं हुआ हुआ है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, फिर भी आप यही सोचते हो कि अरे ऐसा हो गया तो। ख्याली पुलाव जो है वो हमेशा नेगेटिव तरीके से ही बनते हैं। तो एक छोटा सा आपको उपाय करना है। एक छोटी सी प्याली जो होती है उसमें कच्चा दूध लेना है, अपने नहाने वाला जो पानी होता है उसमें आपको मिला लेना है और हर रोज कम से कम 51 दिनों तक तो करना ही है ये उपाय। उस पानी से आपको नहाना है। करके देखिएगा, ज्यादा कोई महंगा उपाय नहीं है, ज्यादा कोई रुपए वाला उपाय नहीं है, ऐसा कोई उपाय नहीं है जो सिर्फ और सिर्फ रईस लोग करते हैं। ऐसा उपाय है कि आप आराम से कर सकते हैं, करके देखिए, बेहतर आपका होगा, जिंदगी में खुशहाली आपके आएगी। मैं सिर्फ और सिर्फ एक जरिया बनूंगा। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले शुरुआत करेंगे मेष राशि से।
मेष राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है। ऐसे में नाइन्थ हाउस का चंद्रमा मिले जुले प्रभाव के लिए जाना जाएगा। ओवरऑल सपोर्ट जो है आज के दिन आपको मिलने वाला है 45%। यहां पे चीजें गलत होने की संभावनाएं ज्यादा रहने वाली है। रविवार का दिन है, घर में रह करके रिलैक्स करने का सोच रहे थे, वहीं पे जीवन साथी के साथ में कोई ना कोई विवाद छिड़ जाएगा। आप कोशिशें बहुत कर रहे हैं पर उस कोशिश को अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा। घर वाले आपको आज के दिन डांट सकते हैं, फटकार सकते हैं, किसी बात का बुरा मान करके। जो चीज आज अच्छी होनी चाहिए थी, फैमिली टाइम मिलना चाहिए था, उसकी जगह एक दूसरे से आज के दिन सब गुस्सा होकर के एक एक कॉर्नर में है। यहीं पे महिलाओं से आज के दिन सावधान ज्यादा रहना है, चाहे यंगस्टर्स भी हैं, रिलेशनशिप में हैं, शादी नहीं हुई हुई है, तो बहुत सोच समझ करके फूंक फूंक के कदम आगे रखना है। ऐसा कुछ ना हो जाए जिसमें सीमा लांघने की बात हो। ऐसे कोई भी आपके एक्शन वापस रिएक्शन जरूर डिमांड करेंगे और रिएक्शन जो है वो ऐसा होगा जो आपको पसंद ना आए। इसके लिए थोड़ा संभल करके रहना है। बिजनेस जो करने के लिए आज के दिन बाहर निकलने वाले हैं, यानी कि व्यापारी वर्ग का इंसान जो भी है, दुकानदार जो भी है, चाहे रविवार हो, सोमवार हो, आंधी हो, तूफान हो, उसको जाना पड़ता है, कमा करके लाना पड़ता है। तो ऐसे में आज व्यापारी वर्ग का इंसान काम पे जरूर जाएगा, कमाएगा भी, पर सेटिस्फाई नहीं होगा। जो खर्चे हैं कमाई से ज्यादा आज के दिन उसको नजर आएंगे, पर फिर भी कोशिश एक काम की करनी है, जब रात को घर पे वापस लौट के आते हैं खाली हाथ नहीं आना। घर में बीवी के लिए, बच्चों के लिए, माता जी पिताजी के लिए, भाई बहनों के लिए, जो भी एक इंसान कोई भी हो जिसको आपको खुश करना है, उनके लिए छोटी सी कोई भी वस्तु लेकर के घर पे पहुंचे। शुभ रंग रहेगा इसमें आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का 7, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 30% सपोर्ट की है। यहां पे एक बात का ध्यान रखना है, हेल्थ वाइज सबसे पहले ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, डायबिटीज की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, डस्ट एलर्जी की प्रॉब्लम है, पॉलन इन्फेक्शन है, तो इन सबसे बचना आज के दिन जरूरी है। अपनी मेडिकेशन अपने पास में रखना सबसे ज्यादा जरूरी है। आप ये मान करके चलिए कि सबसे पहली चेतावनी आपकी राशि को मैं यही दे रहा हूं। इसके अलावा जो भी महिलाएं हैं, यंग हैं, यानी कि कन्याएं हैं, बच्ची है, उसको स्किन से रिलेटेड कोई ना कोई परेशानी, यानी कि एक्ने आउटबर्स्ट हो गया, या तो फिर फोड़े फुंसी हो गए, कहीं ना कहीं पे वाइट पैचेस की प्रॉब्लम होना, स्किन पैचेस के कारण इरिटेशन होना, रेडनेस होना, उसकी परेशानी आपको आज के दिन परेशान करेगी। यहीं पे जीवन साथी के साथ में बहुत सोच समझ करके बात करें। कई बार ऐसा मौका आएगा कि जीवन साथी आप पर हावी हो रहा हो, ऐसे में अपनी शांति आपको बनाए रखनी है। आपकी शांति बनाए रखने से ही घर में शांति देखने को मिलेगी, इस बात का आपको ख्याल रखना है। गुस्से से, झुंझलाहट से उत्तेजित होकर के रिएक्शन देना आज के दिन आपके लिए और आपके घर में वातावरण के लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है। व्यापारी वर्ग का इंसान आज के दिन काम पे भी जाएगा, कमा करके भी आएगा, पर ऐसे ऐसे लोगों से सामना होगा जो सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट करने आते हैं। विंडो शॉपर्स हैं या तो फिर मार्केट में सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए आ रहे हैं, उन लोगों से आपका आज के दिन आमना सामना होगा। पूरी दुकान खुलवा देंगे, खरीदेंगे कुछ नहीं और वापस निकल जाएंगे। ऐसे में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए bright orange colour, sun yellow colour जिसे कहा जाता है। शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। सेवेंथ हाउस का चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहाँ पे 100% पॉजिटिव है। दाम्पत्य जीवन में संतुष्टि देखेंगे, अच्छा खाने पीने को मिलेगा, ओवरऑल काफी ज्यादा बेहतर दिन है। अच्छा गाड़ी चलाने को मिलना, गाड़ी चलाने का मौका मिलना, कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाना अपने फैमिली के साथ में, अपने लव इंटरेस्ट के साथ में, ये भी देखा जाएगा। ऐसे समय में जो भी इंसान व्यापारी वर्ग का है वो खास तौर पे शानदार कमाई करने वाला है। जो नौकरी करने वाला है, जो साइड बिजनेस कुछ करता है, छोटा मोटा कोई भी इन्वेस्टमेंट करता रहता है, तो ऐसे में आज के दिन आप नए सोर्सेज पता लगाने का काम करेंगे। बेनिफिशियल जो आपके लिए हैं उनकी तरफ आप आगे अपने पैर बढ़ाते नजर आएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। आपके लिए सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा है, विपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 67% यहां पे पॉजिटिव है। काम जो कर रहे हैं, मेहनत जो कर रहे हैं, स्ट्रगल जो है, उसका आपको चाहे थोड़ा सा भी रिवॉर्ड मिल जाए तो आज के दिन उसमें भी आप बहुत खुश हैं। यानी कि छोटी सी सफलता से भी आपका दिन बन जाएगा, मिलनी तो ज्यादा है। ऐसे में अच्छी कमाई होना, अपने अगेंस्ट में जो लोग हैं, चाहे दोस्त है, आज ऐसे दोस्त से मिलना और उसका पर्दाफाश होना, यह भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल सिद्ध होगा। घर के अंदर ही कोई ऐसा इंसान है जो आपके लिए गड्ढे खोदता रहता है, आपके रास्ते में कांटे बोता है, उस इंसान का पता लग जाना तो क्या होगा इससे? खुद के लिए बेहतर होगा। आगे से मालूम रहेगा कि किस इंसान से बच के चलना है।
ये चीजें आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगी। ओवरऑल बहुत ज्यादा अच्छा लकी डे जिसे कहा जाता है, ये आपको महसूस होगा। परिवार के साथ में बहुत ही अच्छा समय स्पेंड करेंगे, फैमिली के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में जो समय है वो और भी ज्यादा बेहतर होगा। ऐसे ऐसे दोस्तों से मिलना जो बहुत समय से मिले ना हो, उनके साथ में बैठ करके बातें करने से बहुत अच्छा महसूस होगा। शुभ रंग ऐसे में रहेगा गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए जो बन रही है that is sixty seven percent positive. Fifth house का चंद्रमा ऐसे मिले जुले प्रभाव देने को जानता है, पर यहां पे संपत तारा और अष्टक वर्ग मिल करके पॉजिटिव इफेक्ट्स उसके एम्पलीफाई करने का काम करेंगे, बढ़ाने का काम करेंगे। अक्सर इंसान के दिमाग में देखा गया है कि दो तरीके से एक्शंस लेता है। एक होता है कंपल्सिव, यानी कि बिना सोचे समझे बस कर दिया। दूसरा होता है कंक्लूसिव, यानी कि किसी चीज को, एम को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ा है कि इस चीज का अंत होना है। ये दो तरीके से एक्शंस इंसान लेता है। आज आप कंक्लूसिव एक्शंस लेते हुए नजर आएंगे। जो भी चीज है, जो भी काम है, उसको अंत तक देखना है, सफलता प्राप्त करनी है, उस तरफ आप जाते हुए ज्यादा नजर आएंगे। मेंटल टेंशन थोड़ा ज्यादा रह सकता है, लोग भ्रमित करने का काम ज्यादा कर सकते हैं, पर अगर आप दिमाग से स्ट्रांग हैं, अपना गोल जो है आपने सेट कर लिया है, किसी और की बात नहीं सुनने वाले हैं, तो आज का दिन आपके लिए शानदार तरीके से बीत सकता है, फिर चाहे वो फिफ्थ हाउस का चंद्रमा ही क्यों ना हो। छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी, पर ऐसे में भाग्य के सहारे नहीं बैठना है, इस बात का सबसे ज्यादा ध्यान रखना है। परिवार से हेल्प मांगेंगे तो मिलेगी। ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आपकी दशा जो है, जिस तरीके से आपका भी समय चल रहा है, वो देख करके पिताजी स्वयं आ जाएं हेल्प करने के लिए, नहीं होगा। जब तक स्वयं पुकार नहीं लगाएंगे कोई भी आपकी हेल्प करने के लिए नहीं आएगा, फिर वो चाहे अजीज से अजीज मित्र हो कि स्वयं माता पिता ही क्यों ना हो। इस तरफ थोड़ा अपने आप को आप सॉफ्ट रखने की जरूरत है। जब जरूरत पड़ती है तो पुकारने की जरूरत है, ईगो नहीं लाना है बीच में। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में शानदार अड़तीस डॉट है। ओवरऑल सिचुएशन 75% यहां पे सपोर्ट की रहने वाली है। ऐसे में तीन चीजों का सबसे ज्यादा ख्याल रखना है, सावधान रहना है। माताजी की सेहत को लेकर के आपको आज के दिन सावधान रहना है। माताजी कितना भी मना करे, कुछ भी कहे, अगर उन्हें कोई भी दर्द है, परेशानी है, उनको डॉक्टर के पास में ले जाना आपकी जिम्मेदारी है।
दूसरा, अपने गुस्से पर और जुबान पर कंट्रोल रखना है। फिर कैसी भी सिचुएशन सामने आए, अपना कूल नहीं खोना है। अक्सर देखा गया है एम एस धोनी को कैप्टन कूल क्यों बुलाते हैं, कैसी भी सिचुएशन हो वो इंसान शांति से पूरी चीज देखता है और उसके बाद में डिसीजन लेता है। यही चीज आपको भी करनी है, कैप्टन कूल बनिए जिंदगी में। तीसरा, आज के दिन जो भी यंगस्टर्स हैं, यंगस्टर्स को यहां पे जो रिलेशनशिप में है बहुत संभल करके चलने की जरूरत है। आपकी छोटी सी कुछ बात जो है अगर सामने वाले को चुभ गई तो आपके लिए परेशानी है। रिश्ते पर बात बन के आ सकती है कि रिश्ता नहीं रखना है, ब्रेकअप ही करना है। अगर यहीं पे रोका हुआ हुआ है, कच्ची मंगनी हुई भी है, तो इसके अंदर भी आपकी कोई ऐसी बात से सामने वाला परेशान होकर के रिश्ता तोड़ सकता है कि नहीं रखना आपके साथ में रिश्ता। फिर उसके बाद में आप मनाते रहिए, पर सिचुएशन जब तक कुंभ राशि का चंद्रमा नहीं आएगा वहां तक फेवर में नहीं आएगी और तब तक में देर हो चुकी होगी। शुभ रंग ऐसे में रहेगा क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं तुला राशि की। थर्ड हाउस का चंद्रमा है पर जन्म तारा का साथ है। अष्टक वर्ग में 27 डॉट है। ओवरऑल सिचुएशन 70% पॉजिटिव है। थर्ड हाउस का चंद्रमा अच्छे इन्वेस्टमेंट्स के लिए जाना जाता है, पर रविवार का दिन है, इन्वेस्टमेंट कहां से होंगे? ऐसे समय में कोई खोई हुई चीज का मिल जाना, कोई ऐसी चीज का मिल जाना, कीमती बहुत थी पर अब खो चुकी है, मिल नहीं रही। चोरी हुई हुई गाड़ी हो, बाइक हो, चेन हो, वॉलेट हो, इसका वापस मिल जाना आज के दिन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अपने दोस्तों से, अपने कलीग से, अपने बॉसेस से आज के दिन मिलना हो सकता है कहीं अनऑफिशियल लोकेशन पे, यानी कि मॉल में कहीं पे घूम रहे हैं, मूवी के लिए जा रहे हैं, वहां पे अचानक से सबसे मिलना हो जाए। ये आज के दिन आपकी पर्सनल बॉन्डिंग जो है आपके ऑफिस में और आपके सामने वाले लोगों के साथ में, एक्वेंटेंसेस के साथ में, कलीग्स के साथ में, उसको स्ट्रांग करने का काम करेगा। वहीं पे अट्रैक्शन में आकर के दोस्ती करते हुए नजर आएंगे यंगस्टर्स, और आप स्वयं भी कॉन्फिडेंस से भरे हुए हैं, बस इस कॉन्फिडेंस को ओवर कॉन्फिडेंस में कन्वर्ट नहीं होने देना, इस बात का ध्यान रखना है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू रंग, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, पर शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। सिचुएशन यहां पे फिर से 57% सपोर्ट की बनती है। सपोर्ट मिल रहा है पर सेकंड हाउस का चंद्रमा कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। पैसे देने कुछ हैं, दे करके कुछ और आएंगे। इंसान को 500 का नोट पकड़ाएंगे और वापस सोचेंगे कि मैंने तो 100 का नोट पकड़ाया है। ये कंफ्यूजन्स आज के दिन बिना बात लॉसेस दे सकते हैं और वहीं पे इमोशनल होकर के सामने वाले पे खर्चे नहीं करने हैं कि नहीं मैं आपके लिए खर्चा कर देता हूं, बिल है, साथ में डिनर पे किसी के साथ में गए, नहीं बिल मैं ही पे करूंगा, आप मत कीजिए। पार्टी सामने वाला दे रहा है, इनवाइट सामने वाले ने किया है, पेमेंट आप कर रहे हैं, सामने वाले का डिसरिस्पेक्ट भी कर रहे हैं और स्वयं को भी यहां पे फाइनेंशियल लॉस दे रहे हैं, उससे बच करके रहना है। यहां पे मान सम्मान में कमी देखने को मिल सकती है। ओवरऑल आपको जो सपोर्ट है वो इतना ही है कि अपने आप पर और अपने एक्शंस पर काबू रखने की जरूरत है। आज ऐसे किसी को साथ में लेके चलने की जरूरत है जिसका समय पॉजिटिव हो, वो काफी हद तक आपके नेगेटिव टाइम पीरियड को बैलेंस आउट करने का काम कर सकता है। शुभ रंग रहेगा ऐसे में येलो रंग, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं धनु राशि की। राशि भाव में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 21 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए 100% पॉजिटिव है। फर्स्ट हाउस का चंद्रमा सेटिस्फैक्शन देने का काम करेगा, फैमिली रिलेशंस बेहतर करने का काम करेगा, अच्छी बातें जो है, अच्छे इंसिडेंसेस जो हैं वो आपको फेस करने को मिलेंगे। ऐसे में हेल्थ वाइज रिकवरी की बात की जाए तो ये भी आप एक्सपेक्ट जरूर करेंगे। ओवरऑल दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव नोट पे आपको देखने को मिलेगा, इसको एंजॉय करने की जरूरत है। रविवार को फंडे बनाइए, संडे को फंडे बनाना है, इस तरफ आपका ध्यान ज्यादा रहना चाहिए। शुभ रंग रहेगा रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं मकर राशि की। आपके लिए ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, वहीं पे वध तारा का साथ है जो नेगेटिविटी को एम्पलीफाई करने का काम करता है, यानी कि जो नेगेटिव ऑलरेडी चंद्रमा है उसमें नेगेटिविटी और ऐड होती है। अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स हैं, जिसके कारण आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 33 से 35% तक सपोर्टिंग फैक्टर फिर भी आपको देखने को मिलेगा। ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, अपना असर दिखाए बिना नहीं रहने वाला, वहीं पे वध तारा का साथ उसको और ज्यादा श्योरिटी देने का काम करेगा कि नेगेटिव हो जरूर। तो ऐसे में बिना बात के खर्चे होना, गलत लोगों का साथ मिलना, यही खुद भ्रमित हो जाना, यानी कि कंफ्यूजन के मारे गलत डिसीजंस ले लेना, आधी अधूरी इंफॉर्मेशन के साथ में कोई झगड़ा कर लेना, ये चीजें आज के दिन और ज्यादा सिवियरिटी के साथ में आगे बढ़ सकती हैं। लीगल केसेस में, कानूनी मामलों में आपको फंसा सकती है, इसके लिए सावधान रहना है। व्यापारी वर्ग का जो इंसान है, चाहे रविवार हो या सोमवार, आंधी हो या तूफान, काम पे तो जाना ही है, तो आज के दिन आप जाएंगे भी जरूर, पर सेटिस्फैक्शन के साथ में वापस नहीं लौटेंगे। कमाई होगी पर खर्च उससे ज्यादा होंगे। जो भी सोच करके निकले थे वो काम पूरा नहीं होता नजर आने वाला। ऐसे में ब्राउन कलर का इस्तेमाल अगर आप करें तो काफी हद तक अपने आप को सेफ गार्ड की पोजीशन में तो आप लेके आ सकते हैं, नेगेटिविटी से कुछ प्रोटेक्शन जरूर हो सकती है। शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर सेवन।
आइए अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए 72% पॉजिटिविटी की बन रही है। इलेवेंथ हाउस का चंद्रमा इनकम में इंक्रीमेंट देने का काम करता है, पर जो इंसान आज ऑफिस ही नहीं जाएगा वो क्या एक्सपेक्ट करे। आप आज के दिन जब बाहर निकलेंगे, सोशल सर्कल के द्वारा, दोस्तों के द्वारा, कोई ऐसे सोर्सेज आपको मिल सकते हैं जो आपकी कैरियर में एडवांसमेंट के लिए जाने जाएं। आप जो भी काम करते हैं, जो भी यहाँ पे व्यापारी वर्ग का इंसान है, जो भी प्रयास आज के दिन करने वाला है, उसमें सफलता जरूर देखेगा। अच्छी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी आज के दिन आप प्लान आउट करते नजर आएंगे। यहाँ पे अपने लिविंग स्टैंडर्ड में भी सुधार देखने को आज के दिन आपको मिलेगा। जीवन साथी का सुख आज के दिन मिलेगा। ऐसे समय में कोई भी पुलिस केस अगर आपके अगेंस्ट चल रहा है, या पुलिस केस नहीं एग्जैक्टली फैमिली डिस्प्यूट किसी चीज को लेके चल रहा है, तो उसमें भी जो फेवरेबल रिस्पॉन्स है वो आपके फेवर में निकल सकता है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो रंग, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पे आपके लिए 100% पॉजिटिविटी की है। संडे को फंडे बनाने की गारंटी आज के दिन आपके पास में जरूर देखने को मिलने वाली है। कोई भी नए काम की शुरुआत है, नई प्लानिंग है, अपने लाइफ पार्टनर के साथ में साइड बिजनेस कुछ अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो उस तरफ ये समय जो है आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेके जा रहे हैं। ये पॉजिटिविटी आपको मकर राशि के चंद्रमा में भी देखने को मिलेगी। जब तक कुंभ राशि का चंद्रमा नहीं आता, यानी कि ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा नहीं जाता, वहां तक आपको एक स्ट्रेच में पॉजिटिव टाइम देखने को मिलने वाला है। तो इस समय का सबसे ज्यादा उपयोग आपको करना चाहिए। ऐसे समय में जो भी इंसान परिवार के साथ में आज के दिन आउटिंग प्लान करने वाला है, बाहर घूमने के लिए जाने वाला है, या किसी भी तरीके से अपने एंटरटेनमेंट का प्लान कर रहा है, तो उसमें आपको सक्सेस जरूर मिलेगी, आपकी प्रशंसा जरूर की जाएगी। चाहे आप होस्ट बन के अपने घर में कोई पार्टी रख रहे हैं तो उसमें भी आपके कैरियर में एडवांसमेंट और कहीं ना कहीं पे सोशल सर्कल में वृद्धि आज के दिन जरूर देखने को मिलेगी। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 3। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि मेडिटेशन यानी कि ध्यान कैसे होता है। अब हम बात करेंगे चुनाव की, स्थान कैसा चुनना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कब करना चाहिए। हम इन चीजों के ऊपर ऊपर से अभी बात किए हैं, अब और डेप्थ में जाना है। मेडिटेशन करने के लिए जैसे कि आपको बताया शांत जगह की जरूरत होती है। सबसे अच्छा जो जगह है, कोई आपके घर के आसपास में पार्क है, आपके स्वयं के घर में छत है, कमरा है कोई ऐसा खाली जहां पे सामान नहीं रखा जाता, साफ सुथरा होना चाहिए। बात यह है कि साफ सुथरा हो और शोर ना हो। फिर बात आती है समय की। तो समय के लिए मेडिटेशन करने के लिए सबसे बेस्ट समय जो कहा जाता है वो है ब्रह्म मुहूर्त, यानी कि 4 से 5 बजे, फिर शाम को 6 से 7 बजे के बीच में। जो भी आप समय चुनेंगे, आपको ये नियमित तौर पर उसी समय पे मेडिटेशन करना है। अगर सुबह करते हो तो शाम को मेडिटेशन नहीं करना, और शाम को करते हो तो चेंज करके सुबह नहीं कर देना। फिर कुछ देर शांत और सीधा रहने का अभ्यास करना शुरू करना है। अक्सर लोगों के साथ में देखा गया है कि कहीं पे भी आप उन्हें बैठा दीजिए, ज्यादा देर तक एक जैसे शांत और सीधे नहीं बैठेंगे, हिलते डुलते रहेंगे, हाथ पैर चलते रहेंगे, हाथ में मोबाइल आ जाएगा तो कभी टीवी ऑन हो जाएगा। इन चीजों से हटना है। अपनी आंखें बंद करके शांति से आपको बैठना है। मेडिटेशन करते समय सबसे ज्यादा जरूरी यही है कि एक कंफर्टेबल पोजीशन जो है उसमें बैठिए। जरूरी नहीं जमीन पे बैठना है, गद्दी लीजिए, उसको रखिए, उसके ऊपर बैठिए। जो भी आपको कंफर्टेबली कम से कम 20 से 25 मिनट कंफर्टेबल रख सके उस सिचुएशन में लाना है अपने आप को। उसके बाद में आगे जाते जाते हम और समय को बढ़ाते जाएंगे। अब दूसरी बात या तो फिर चौथी बात जो आती है वो है सांसें। एक बार जब आपका मन शांत हो जाता है, जब आप ध्यान मुद्रा में जाना शुरू करते हैं, एंटर कर रहे हैं उस रेल्म में, तब धीरे धीरे गहरी सांसें लेना शुरू करें। इससे शरीर जो है वो रिलैक्स होना शुरू करता है, मसल्स में जो टेंशन होती है वो धीरे धीरे लूज होना शुरू करती है, बॉडी फ्लूइडिक बनना शुरू करती है, यानी कि तरल जो होता है, पानी जैसे जो होती है, उस तरीके से उस मोशन में आना शुरू करती है। फिर अपनी सांसों पर ही अपना ध्यान केंद्रित करना है। फिर चेहरे पर एक छोटी सी हल्की सी स्माइल रखनी है। ये कोई पनिशमेंट थोड़ी है जो मेडिटेशन किया जा रहा है, खुद को बेहतर बनाने के लिए किया जा रहा है। जब भी एक इंसान खुद को बेहतर बनाने के लिए कुछ काम करे, चेहरे पे मुस्कान, दिल में खुशी होनी चाहिए। घबराहट है तो ध्यान कैसे होगा? अनुभव के साथ में ये चीजें होनी शुरू करेगी कि चेहरे पे मुस्कान होगी। शुरू शुरू में थोड़ा कठिन होगा पर होगा जरूर, कोशिश करते रहना है। विधि पूरी तरीके से हमें फॉलो करनी है, आंखें बंद रखनी है, चेहरे पे मुस्कान रखनी है, एक जैसे बैठना है, ध्यान केंद्रित करना है। ये अनुभव जो है अपने आप में बहुत बहुत खास है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो ऐसे में मेडिटेशन किसी डॉक्टर की सलाह के साथ में ही किया जाए तो ज्यादा बेहतर है, उनकी ऑब्जर्वेशन में किया जाए तो ज्यादा बेहतर है। डीप और माइंडफुलनेस मेडिटेशन इस समय में अगर आप करते हैं तो यहां पे कुछ सवालों का जवाब आपको ढूंढना पड़ेगा।
रही बात थर्ड आई और ओम शांति मेडिटेशन की, तो इसके लिए आपको एक शांत जगह ढूंढ करके बिल्कुल शांत होकर के आराम से बैठना है, फिर ध्यान करना है। आंखों के बीच में आपको अपना ध्यान लगाना है, केंद्रित करना है और धीरे धीरे सभी विचार जो हैं अपने दिमाग से हटाना शुरू करना है। मेडिटेशन का मतलब यही है कि माइंडफुलनेस लाना है। माइंडफुलनेस लाने के लिए जो एग्जिस्टिंग थॉट्स हैं, जो थॉट ट्रेन है, उसे हटाना है। आइदर जब आप आंखें बंद करेंगे, ध्यान करेंगे, दो ही चीजें हो सकती हैं, एक कंप्लीट अंधेरा दिखे या तो फिर एक कंप्लीट रोशनी दिखे। आप चाहे तो सोते हुए ध्यान करने की कोशिश करना शुरू कर सकते हैं। सोते हुए मेडिटेशन करने का तरीका है किसी शांत जगह पर लेट जाना, बिस्तर पर नहीं। अपनी आंखें बंद करना और धीरे-धीरे सांस को काउंट करते हुए आगे बढ़ना। गहराई से जब आप सांस लेना और छोड़ना शुरू करेंगे, फिर गिनती आप बंद करेंगे। अब सांसों के ऊपर कंसंट्रेट करना शुरू करेंगे और इस बीच अगर आपके मन में किसी भी तरह का ख्याल आता है, चाहे पॉजिटिव है या नेगेटिव, हम अभी उन चीजों की बात नहीं करेंगे। जो भी थॉट आता है उस पर अपनी सांस को ज्यादा कॉन्सेंट्रेटिव बनाना है। जो कंपल्सिव थिंकिंग है उससे बाहर निकलना है। मेडिटेशन करते करते हो सकता है आप सो भी जाएंगे, पर यह कंप्लीट नींद नहीं होगी। ये बॉडी रिलैक्स होकर के एक जिसे कहा जाता है कि डीप मेडिटेशन होता है, उसमें आप पहुंच जाएंगे। उसकी कोशिश करनी है। अब मेडिटेशन का फायदा क्या है? ये सिर्फ और सिर्फ एस्ट्रोलॉजर्स या फिर धार्मिक गुरु, हम हमारी फील्ड का बोलना नहीं है। इंट्रोड्यूस चाहे हमने किया हो, हमारे ऋषि मुनियों ने किया हो, पर अब इस चीज का प्रमाण डॉक्टर्स भी देते हैं। सभी मरीजों को, लगभग सभी डॉक्टर सभी मरीजों को कहते हैं कि ध्यान कीजिए। ये एक ऐसा इलाज है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। गोली लोगे कोई ना कोई साइड इफेक्ट होगा ही होगा। किसी की किडनी खराब है, उसको आप स्ट्रांग गोलियां दोगे, उसकी किडनी पर असर आएगा। कोई भी चीज आप लोगे उसका साइड इफेक्ट आज के जमाने में है ही है। हार्ट प्रॉब्लम आएगी, एसिडिटी आएगी, स्ट्रेस ज्यादा हो जाएगा, नींद नहीं आएगी, कोई ना कोई परेशानी तो आज के दिन जुड़ी हुई है ही है। अब ऐसे में अकेली एक ऐसी चीज है जो सही कर सकती है हर चीजों को और साइड इफेक्ट नहीं है। बस बात यह है कि आपका समय मांगती है। समय दे दीजिए, खुद के लिए भला होगा, परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। मेडिटेशन करने से शरीर और मन दोनों रूप से आप बेहतर महसूस करेंगे, काफी ज्यादा हेल्प मिलती है। चाहे डिप्रेशन की बात करें, ओसीडी की बात करें, तो उन सभी के अंदर आपको ये काफी ज्यादा हेल्प करता है। आपको स्ट्रेस रिलीफ भी देता है। कोई गलत आदत है, जैसे कि सिगरेट पीने की आदत है, शराब पीने की आदत है, कोई भी नशे की आदत है, तो उससे भी छुटकारा मिलता है। अगर आप नहीं जानते हैं तो कोई भी आप रिट्रीट में चले जाइए, या फिर कोई भी नशा मुक्ति केंद्र में चले जाइए, हर जगह पे एक चीज जरूर करवाई जाती है, वो है मेडिटेशन। अभी-अभी मैं राजस्थान में कुछ चीजें बड़ी ही अच्छी शुरू हुई हैं। एक जगह का मैं भी थोड़ा हिस्सा बना था, 10 दिन के लिए गया था, जहां पे कुछ नहीं करवाया हमसे। मोबाइल्स रख दीजिए, खाने के लिए 2 रोटी और थोड़ी सी सब्जी मिलती थी सुबह के समय में और शाम के समय में, बीच में कुछ फल फ्रूट मिलते थे। पूरे दिन नहीं नहीं करते हुए 6 से 7 घंटे सिर्फ मेडिटेट करवाते थे। उससे कुछ नया सीखने को भी मिला। वहां से आदत शुरू हुई कि करना कैसे है। शायद अभी तक जो मैं तरीका अपनाता था वो गलत था, क्योंकि मुझे मालूम ही नहीं था, न किसी ने बताया था। अब आप सभी के साथ में ये जब नॉलेज शेयर कर रहा हूं, जब मुझे एक्सपीरियंस मिला तब मैं शेयर कर पा रहा हूं। आप भी करके देखिए, बहुत रिलीफ मिलेगा। कंसंट्रेशन पावर बढ़ती है, थॉट्स क्लियर होते हैं। किसी भी बड़े बिजनेसमैन को आप ले लीजिए, उन सभी की जिंदगी में एक आदत आप जरूर देखेंगे कि कंसंट्रेशन पावर जो है मेडिटेशन के द्वारा उन्होंने बहुत अच्छी की। अपने दिमाग में क्लैरिटी लाने का काम किया। सुबह का समय जो है सबसे पहला, जल्दी उठ करके सबसे पहले कंसंट्रेशन करना, फिर काम करना, उससे मेंटल क्लैरिटी के साथ में आगे बढ़ते हैं। ये चीज आप भी कर सकते हो। 99% जो जनता है उससे हट करके उस 1% में जाने के लिए शुरुआत यहां से है। ये स्टार्टिंग पॉइंट है, यहां से करना है। मेडिटेशन करने से नींद भी अच्छी हो जाएगी, इंसोम्निया की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मेडिटेशन करने से दिल का दौरा, जिसे हार्ट अटैक बोला जाता है, सबसे ज्यादा आज के समय में, चाहे हम यंगस्टर्स की बात करें, एक्सरसाइज करते हैं, प्रॉब्लम नहीं है, एक्सरसाइज आराम से कीजिए, पर अपने आप को बहुत पुश करते हैं। पता चल रहा है कि मैं अनकंफर्टेबल हो गया हूं यहां पे, यहां पे रुक जाना चाहिए। कोरोना के बाद में ये कुछ परेशानियां देखने को मिल रही हैं, तो हार्ट अटैक के जो चांसेस हैं उससे बचते हैं। ब्लड प्रेशर की समस्या है, शुगर की समस्या है, उसको कंट्रोल में लाने का काम करते हैं। अंत में इस पूरी मेडिटेशन सीरीज को शॉर्ट में जो मैंने आपको बताया है उसका सारांश ये है, अपने जीवन में एक पॉजिटिव एनर्जी का फ्लो बढ़ाना है। मेडिटेशन उसके लिए एक मोशन बन सकता है, एक स्टार्टिंग पॉइंट बन सकता है, एक वे बन सकता है। आपके शरीर के साथ आपका मन जो है उसको स्वस्थ रखना, एनर्जी पूरी देना, ये कोशिश है। मेडिटेशन कैसे किया जाता है उसकी पूरी जानकारी मैं दिया हूं। उम्मीद करता हूं कि आप इस चीज को समझ लिए हैं। कोशिश अब शुरू कर रहे हैं, कोशिश कीजिए। कोई भी समस्या होगी मेडिटेशन में मुझसे पूछिए।
जितना मुझे मालूम है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा, जो नहीं मालूम है तो उसके लिए एक्सपर्ट्स हैं ही हमारे पास में, कोई ना कोई तो ऐसा जरूर मिलेगा जो इस चीज में एक्सपर्टीज रखता होगा, उससे पूछ करके आपको बताऊंगा। एक चीज की यहां पे गारंटी देता हूं, जो चीज नहीं आती उसको एक्सेप्ट करता हूं, जो चीज आती है वो आपको जरूर बताता हूं। तो बात यही है कि जितनी इंफॉर्मेशन मेरे पास में है, जो स्टार्ट करने वाला है उसके लिए तो ये काफी है, और जो एक्सपर्ट लेवल पे पहुंच गए और वहां पे ब्लॉकेजेस हैं तो आपके लिए मेरे पास में कोई ना कोई ऐसा इंसान जरूर होगा, कोई मित्र होगा, कोई ऐसा जान पहचान में होगा जो आपकी समस्या का समाधान निकाल देगा। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करूंगा कि आप और आपका परिवार और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।